हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं centrifugal pump के बारे में। centrifugal pump के बारे में हम जानेंगे, फील्ड से मैं आपको दिखाऊंगा centrifugal pump kya hota hai, उसके पार्ट्स क्या क्या हैं, और एक डिसअसेंबल centrifugal pump से आपको उसके अंदर के पार्ट्स जैसे कि impeller है उनके बारे में बताऊंगा और उसकी केसिंग के बारे में बताऊंगा कि इन्वॉल्यूट केसिंग आखिर होता क्या है। तो ये इसका impeller है। तो चलिए वीडियो को पूरे अंत तक देखिए और आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे यहाँ पर। तो ये है आपका centrifugal pump जो कि रनिंग कंडीशन में है। centrifugal pump का काम होता है कि ये पंप, इसको यूज किया जाता है किसी भी फ्लूइड को यानी कि तरल पदार्थ को ट्रांसपोर्ट करने के लिए, और वो मिलता है हमको रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी से, जिसको ट्रांसफर कर दिया जाता है hydrodynamic energy of the fluid में। और ये रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी उसको मिलती है या तो मोटर से मिलती है या फिर इंजन से मिलती है। यहाँ पर मोटर से मिल रही है, यानी कि रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी को हाइड्रोडायनेमिक एनर्जी ऑफ फ्लूइड में कन्वर्ट कर दिया जाता है centrifugal pump के द्वारा। ये इसका सक्शन लाइन है, यानी ये जो आप देख रहे हैं नीचे टैंक में ये पाइप गया हुआ है, यहां से ये सक्शन करता है, यानी ये वाला जो पाइप है ये सक्शन पोर्शन है, यहां से पानी को ये पंप खींचता है। अब यहां से खींचने के बाद में ये पंप जो है ऊपर से इसका जो ये जो केसिंग है इसको इन्वॉल्यूट केसिंग कहा जाता है। मैं आगे आपको दिखाऊंगा, अंदर का impeller भी देखेंगे। तो ये जो ऊपर ये देखिए ये डिस्चार्ज पाइप है, यानी कि नीचे से सक्शन ले रहा है ये centrifugal pump और ऊपर के पाइपलाइन से ये यहाँ पर डिस्चार्ज कर दे रहा है। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि डिस्चार्ज पाइपलाइन से एक होस पाइप गया हुआ है, आप देख सकते हैं पतला सा एक पाइप आया हुआ है, और वो पाइप आ करके यहाँ पर जहां पर इसका शाफ्ट है, impeller में लगने वाला जो शाफ्ट है वो जहां पर गया है वहां पर लगा है। तो यहाँ पर ये एक्चुअल में होता ये है, यहाँ पर जब शाफ्ट अंदर जाता है तो शाफ्ट के बीच में और इसके केसिंग के बीच में ग्लैंड रोप लगाया जाता है। वो एक अलग तरीके का रोप होता है जो कि सीलिंग का काम करता है, और यहाँ पर पानी इसलिए दिया जाता है ताकि प्रॉपर कूलिंग हो, ठंडा रहे वो, जले ना, और एयर वहां से जो है वो सक्शन ना ले ले पंप, है ना, इसलिए लगाया जाता है। अब ये आपका इन्वॉल्यूट केसिंग है, सक्शन और डिस्चार्ज आप देख लिए हैं। ये इसका impeller है। देखिए इसके impeller में जो इसकी जो ब्लेड्स हैं उसका जो यहाँ पर कर्व शेप जो है आप देख सकते हैं, सक्शन के पास भी और डिस्चार्ज के पास भी। ये नॉर्मल जो अपने फैन वाले impeller होते हैं उससे काफ़ी अलग होते हैं, इसमें कर्व्स ज़्यादा रहता है और साथ में ये impeller जो हैं थोड़े से ज़्यादा थिकनेस के होते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ से क्लियर, ये सक्शन पोर्शन है, ये सक्शन सक्शन साइड है ये, है ना।
तो अभी आगे मैं आपको बताऊंगा कि इसकी इन्वॉल्यूट केसिंग के बारे में बताऊंगा। सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं इंडस्ट्रीज़ में centrifugal pump, क्योंकि इसका डिस्चार्ज काफ़ी अच्छा होता है, हाई डिस्चार्ज देते हैं ये, है ना। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं इसके केसिंग के बारे में। आखिर इन्वॉल्यूट केसिंग होता क्या है। ये जो देख रहे हैं आप, ये जो शेप है केसिंग का, ये होता है इन्वॉल्यूट केसिंग। और जो impeller होता है वो एकदम सेंटर में ना लगकर एक हल्का सा एक किनारे में दबकर इस साइड लगा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल भी होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा और एक लाइक तो ज़रूर कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, अलविदा।